Good morning students, Lakshya में आप सभी का स्वागत है। मैं आज अप्लाइड ELECTRONICS जो, अ, सेमेस्टर 4 में पढ़ते हैं आप लोग, उसका यूनिट नंबर 6 लेक्चर नंबर 1, टॉपिक का नाम है TROUBLESHOOTING AND TESTING। ये इस टॉपिक को आज स्टार्ट कर रहा हूँ। मज़ेदार टॉपिक है, पूरी तरीके से प्रैक्टिकल टॉपिक है। अ, जितना भी हम लोग अभी तक सर्किट्स पढ़े हैं उसके TROUBLESHOOTING और TESTING के बारे में सीखेंगे। अ, दो शब्द इसमें यूज होता है, TROUBLESHOOTING और दूसरा है TESTING। इन दोनों का मतलब समझेंगे और इसी को पूरा स-, पूरा सिलेबस में यही हमारा है। हालांकि इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन क्योंकि नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको सेटिस्फाइड कराऊँ। अ, जितना मेरे पास नॉलेज होगा उतना मैं दे पाऊँगा और जहाँ जहाँ डाउट होगा आप हमसे पूछेंगे। चलते हैं TROUBLESHOOTING क्या होता है। TROUBLESHOOTING एक्चुअली में TROUBLESHOOTING क्या है, हम लोग एक इंजीनियर हैं, ठीक है, और डिफरेंट सर्किट्स डिज़ाइन करते हैं। जब हम circuit डिज़ाइन करते हैं तो हम लोग उस circuit का लिमिटेशन भी बनाते हैं। लिमिटेशन का मतलब कि हम बताते हैं कि यह circuit कितने वोल्टेज पे काम करेगा। गलती से उसमें ज़्यादा वोल्टेज आ जाता है तो वह circuit ख़राब हो जाता है, करेक्ट। अब जब circuit ख़राब हो गया तो आपको circuit को ठीक करने भी आना चाहिए। आपने बनाया है तो circuit ठीक करने भी आप ही जानेंगे। एकदम यही चीज़ मैं समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है, कि अगर आप कोई circuit डिज़ाइन करते हैं और डिज़ाइन करने के बाद circuit में कुछ खराबी आ जाती है तो सबसे पहले कहाँ खराबी आई ये ढूंढना, इसी को TROUBLESHOOT करना कहते हैं। ट्रबल गड़बड़ी और सूट करना मतलब पकड़ना, कहाँ गड़बड़ी है, ओके। और TESTING, टेस्ट मतलब उसी को टेस्ट कर करके हम लोग, आ, कि ये circuit ठीक है नहीं है, कितने, आ, एम्पियर का करंट जा रहा है, कितना एम्पियर का करंट जाना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर एक एक करके देखेंगे भी, उसमें ढूंढेंगे। आ, TROUBLESHOOTING AND TESTING मेरे पास, आ, इसको थोड़ा मैं नए तरीके से पढ़ा रहा हूँ। मैं बोर्ड पे लिखने, लिखूंगा नहीं बहुत सारा चीज़, क्योंकि इसमें बहुत सारे इमेजेस हैं। मैं काइनमास्टर का ज़्यादातर प्रयोग करूँगा और उसी से आपका पूरा, पूरा वीडियोस में आएगा, लिखा हुआ भी रहेगा, आपको लिखना है देख करके खुद से, ठीक है। अ, जो मैं बोलूँगा लिखने के लिए उसको नोट्स कॉपी में, जो फोटो रहेगा तो, तो नोट्स कॉपी में नहीं बन सकता है, लेकिन हाँ circuit डायग्राम को बन सकता है, जहाँ जहाँ बनने लायक होगा बनेगा। चलिए तो TROUBLESHOOTING AND TESTING स्टार्ट करते हैं हम लोग। TROUBLESHOOTING AND TESTING क्या होता है, यहाँ से देखिए आपके सामने एक इमेज आ रहा है, ठीक है, और इस इमेज में लिखा हुआ, ऊपर में लिखा है इंट्रोडक्शन, ठीक है, और नीचे लिखा है नीड ऑफ TROUBLESHOOTING। हम पहले इस दोनों पैराग्राफ को समझाना चाहते हैं कि what is introduction, मतलब TROUBLESHOOTING AND TESTING होता क्या है, और दूसरा इसमें इसका नीड क्यों पड़ा हमें, TROUBLESHOOTING की ज़रूरत क्यों पड़ी, इन दोनों को पहले समझते हैं, फिर और भी टर्म को धीरे-धीरे समझेंगे। चलिए सबसे पहले पढ़ता हूँ, लाइन बाय लाइन पढ़ रहा हूँ और कहीं अंग्रेजी में दिक्कत होती है तो आप हमें बताएँ। The word troubleshooting refers to a fault finding in a given electronic circuit और अप्लायंस। कहना, पहला लाइन कहता है कि जो TROUBLESHOOTING है ये फॉल्ट फाइंड करता है। फॉल्ट, फॉल्ट का मतलब गड़बड़ी। CIRCUIT में कहीं गड़बड़ी होगी उसको फॉल्ट, उस फॉल्ट को फाइंड करने के लिए हम लोग, ठीक है, इस TROUBLESHOOTING मेथड का यूज करते हैं। कहाँ? तो ELECTRONIC CIRCUIT में या ELECTRONICS APPLIANCE में जो आप घर में यूज़ कर रहे हैं या आप जहाँ भी यूज़ कर रहे हैं इंडस्ट्री में। इन ऑर्डर टू, अगला पॉइंट है, in order to carry out the fault finding the service engineer, service engineer underline कीजिएगा, जो उसको ठीक करता है उसको सर्विस इंजीनियर बोलते हैं, ठीक है। Has to follow a set procedure which involve voltage measurement at various point, waveform at different points. आप इसको समझने की कोशिश करते हैं ये क्या बोल रहा है। कहता है जो सर्विस इंजीनियर है वो अपना एक प्रोसीजर बनाए हुए है कि इसको ठीक कैसे किया जाता है। जैसे मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, मेरे घर में एक फिल्टर, वाटर फिल्टर ख़राब हो गया था, तो आया, उसको पता है कि कहाँ कहाँ गड़बड़ी हो सकती है, तो वो उस आते आते पता नहीं कर लेता है, वो चेक करता है डिफरेंट पॉइंट पे, पानी यहाँ से आ रहा है, नहीं आ रहा है, चेक किया नहीं आ रहा है, इसका मतलब यहाँ गड़बड़ी है, नहीं यहाँ पा-, यहाँ से पानी आ रहा है, यहाँ ठीक है, आगे चेक करेगा। तो ये step by step different step पे वो चेक करता है। तो यही उसको कहते हैं प्रोसीजर। जो इंजीनियर होता है उसको ये पता होता है प्रोसीजर के बारे में, ठीक है। अभी हम लोग वेवफॉर्म के बारे में लिखा है कि डिफरेंट पॉइंट पे वोल्टेज पता करता है। मान लिया कि मेरे पास घर में ऐसे सर्किट्स बने हुए हैं बल्ब वाले, घर में एक रूम में यहाँ बल्ब है, एक वहाँ, एक वहाँ, हम तो कॉपी में ऐसे ही बना सकते हैं, घर में तो घर दिखा नहीं सकते हैं। तो अब कौन सा बल्ब ख़राब है, यहाँ से एक टीवी लगा, यहाँ टीवी लगा हुआ है, ठीक है, टीवी है, और इस तरीके से यहाँ पर एक फ़ैन लगा हुआ है, मतलब कुछ भी, आप किसी भी तरह का CIRCUIT है, आपको तो एक CIRCUIT दिखाना है आपको बस ऐसे, ठीक है, और यहाँ सप्लाई वोल्टेज आ रहा है, ठीक है, इस तरीके से। तो आपको ये पता कैसे चलेगा उसको कि कहाँ, तो क्या करेगा, कौन सा ख़राब है तो डिफरेंट पॉइंट पे वो पॉइंट में पॉइंट लगा के डिवाइस लगाएगा। अभी डिवाइस कौन-कौन सा लगाएगा बताएँगे, ठीक है, बहुत सारे डिवाइसेस का प्रयोग करेगा। प्रोसीजर, जो भी उसका प्रोसीजर होगा आ, किसी CIRCUIT को सॉल्व करने का, वो मैं प्रोसीजर भी आगे डिस्कस करूँगा कि प्रोसीजर क्या है। तो वो प्रोसीजर का यूज करेगा, डिफरेंट पॉइंट पे वोल्टेज नापेगा, डिफरेंट पॉइंट पे करंट नापेगा, उस CIRCUIT में उस कंपोनेंट के द्वारा कितना करंट ड्रॉन होता है उसको पता रहता है। अगर उतना कंपो-, उतना करंट ड्रॉन नहीं हो रहा है इसका मतलब वो, वो डिवाइस ख़राब है, अगर उतना करंट ड्रॉन हो रहा है इसका मतलब सही है। तो इस तरह के अब स्टेप को यूज करेगा, इसे प्रोसीजर कहते हैं। अगला, in this chapter we will develop step by step procedure. हम लोग आगे स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को पढ़ेंगे to, uh, for general troubleshooting and then apply it to same specific circuit such as multivibrator, oscillator, various diode circuits. हम लोग जो प्रोसीजर पढ़ेंगे उस प्रोसीजर को डिफरेंट सर्किट्स में यूज भी करेंगे। जैसे हम लोगों ने मल्टीवाइब्रेटर पढ़ा है, हम लोगों ने ऑसिलेटर पढ़ा है, हम लोगों ने फीडबैक पढ़ा है, हम लोगों ने डायोड सर्किट्स पढ़े हैं, क्लिपर, क्लैम्पर, बहुत सारे टर्म्स इस सेमेस्टर में आपने पढ़े हैं। सभी में उस, उस प्रोसीजर का, उस स्टेप का जो हम अभी आपको बताएंगे कुछ, अ, एक दो क्लास, एक दो लेक्चर में, उसको यूज करेंगे हम लोग उसमें। चलिए, ये था इंट्रोडक्शन। कोई पूछेगा TROUBLESHOOTING क्या है, तो आप यही बताना कि एक सर्विस इंजीनियर किसी भी ELECTRONICS कंपोनेंट को जिस प्रोसीजर से, ठीक है, उसके अंदर की गड़बड़ी को ढूंढता है और उसको दूर करता है, इसे हम लोग TROUBLESHOOTING कहते हैं। ठीक है, समझ में तो आ गया होगा। ठीक है, दूसरा है नीड ऑफ TROUBLESHOOTING। TROUBLESHOOTING की जरूरत क्यों पड़ी, आप खुद सोचिए ना, क्यों TROUBLESHOOTING करते हैं। अ-, ऐसा है कि आपका डिवाइस ख़राब हो गया, अभी मोबाइल थोड़ा सा ख़राब हो गया तो क्या मोबाइल फेंक देते हैं क्या? नहीं, ठीक है, मोबाइल, अ, को आप फिर से बनाते हैं, बनवाते फिर काम करते हैं। तो एग्जैक्टली TROUBLESHOOTING का ज़रूरत इसलिए पड़ा क्योंकि अगर हम लोग को कोई circuit ख़राब हो गया है तो दोबारा उसका रीयूज कर सके। देखिए लिखा हुआ every ELECTRONICS instrument needs given a certain desired performance. हम लोग को मालूम है कि वो सर, वो डिवाइस सर कुछ परफॉर्मेंस देता है। जैसे मेरा ये मोबाइल फ़ोन अभी कैमरा से शूट हो रहा है, मान लीजिए इसका कैमरा ख़राब हो गया, ठीक है, तो धुंधला दिखाई देने लगेगा, ख़राब दिखाई देने लगेगा। तो भाई मोबाइल तो काम कर रहा है लेकिन कैमरा काम नहीं कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में ये पूरा परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहा है। तो हम लोग को ये पता करना होगा कि एग्जैक्टली खराबी कहाँ पर है और उसको दूर करेंगे। तो वही उस हम क्या बताना चाह रहे हैं कि TROUBLESHOOTING की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि अगर किसी भी डिवाइस को तुमने बनाया है तो वो पूरा परफॉर्मेंस देना चाहिए। अगर पूरा परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है इसका मतलब वहाँ पर TROUBLESHOOT की ज़रूरत पड़ेगी। However, due to one reason or other, the circuit or instrument do not give their, uh, expected performance. Obvious सी बात है, जितना हम चाहते हैं उतना वो परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है, तो हम लोग को लगता है कि circuit में कहीं ना कहीं गड़बड़ी है। एक, अगला है the circuit instrument the need to require to ensure satisfactory performance. तो उस समय ऐसा महसूस होता है कि हम लोगों को उसका, अ, परफॉर्मेंस बढ़ाना चाहिए, तब TROUBLESHOOTING और टेस्टिंग की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, जैसे आप अपना शरीर को ही ले लो ना, शरीर तुम जानते हो कि हम इतना काम करते हैं, बट एक दिन नहीं काम कर रहे हो, नहीं उतना काम नहीं कर पाए एक दिन, तो तुमको लगा अरे शरीर में कहीं ना कहीं गड़बड़ी है, ठीक है ना, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, तो तुम डॉक्टर के पास जाते हो, वो TROUBLESHOOT करता है, आला लगाता है, ये लगाता है, वो लगाता है, ये लगाता है। क्यों? क्योंकि तुम जितना क्षमता में काम कर रहे थे उतना कर नहीं पा रहे हो, तब तुमको ज़रूरत ऐसा महसूस हुआ। वैसे ही ELECTRONIC CIRCUIT के लिए भी है, जितना उसकी क्षमता होगी, जो काम करना चाहेगा वो उतना डिजायर नहीं दे, आउटपुट दे रहा होगा, तब उसको TROUBLESHOOTING की ज़रूरत पड़ेगी। तुम लोग ट्रांसफार्मर पढ़ते हो, अब ट्रांसफार्मर की इफिशियंसी भी पता है तुमको, अगर उतना इफिशियंसी नहीं दे रहा है तुमको नहीं कहीं ना कहीं गड़बड़ी है, तो इसको टेस्ट चेक करते हैं। तो यही आपको TROUBLESHOOTING है।
TROUBLESHOOTING AND TESTING, आपने देखा एक पैराग्राफ आपके सामने आ रहा है, इसको पहले नोट कर ले, ये नोट्स कॉपी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट्स में आप ज़रूरत पड़ेगा। अब आते हैं TROUBLESHOOTING AND TESTING में कौन-कौन से कंपोनेंट्स यूज होते हैं, कौन-कौन से कंपोनेंट्स आपके सामने आएँगे वो देख लीजिए, किन-किन कंपोनेंट का मुख्यतः प्रयोग करेंगे, ठीक है, उसको समझिए। सबसे पहले है डीसी पावर सप्लाई। क्या component, component used, component used in troubleshooting, troubleshooting and testing. TROUBLESHOOTING और TESTING में कौन-कौन से कंपोनेंट मुख्यतः यूज करेंगे, एक सर्विस इंजीनियर कौन-कौन सा कंपोनेंट यूज करता है। सबसे पहला है DC power supply. DC power supply, photo देख रहे होंगे आप, दिख रहा है ना साइड में फोटो, डीसी पावर सप्लाई। बिना डीसी पावर सप्लाई के इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट यूज ही नहीं होगा। अगर आपको कहीं, कहीं भी किसी भी सर्किट्स को ट्रबल शूट करने जाना है तो अपना एक पावर सप्लाई लेके जाना होगा। घर में एसी है, 220 वोल्ट होता है, डायरेक्टली CIRCUIT को दीजिएगा ख़राब हो जाएगा। वहाँ आपको वेरिएबल डीसी डीसी पावर सप्लाई चाहिए। वेरिएबल का मतलब बदलने वाला, ज़रूरत के अनुसार से वोल्टेज बदल देंगे और वहाँ उस CIRCUIT के पर्टिकुलर पोजीशन पर जितना वोल्टेज की ज़रूरत पड़ेगी वो सर्विस इंजीनियर को पता रहता है, उतने ही वोल्टेज देंगे। तो डीसी पावर सप्लाई क्लियर है, डीसी पावर सप्लाई आपको अच्छे से पता चल गया। दूसरा, दूसरा हमारे पास आ रहा है डिजिटल मल्टीमीटर। कौन सा? Digital multimeter, multimeter, digital multimeter बहुत अच्छे से आपको पता है डिजिटल मल्टीमीटर के बारे में। डिजिटल मल्टीमीटर का फोटो भी देख रहे होंगे आप बहुत अच्छे से। डिजिटल मल्टीमीटर है। डिजिटल, डिजिटल मल्टीमीटर में बहुत सारी चीज़ों से नाप, इस, इससे बहुत सारी चीज़ें नापी जा सकती है, वोल्टेज, करंट, रेसिस्टेंस, CIRCUIT की कंटिन्यूटी, ठीक है, इमीटर बेस कलेक्टर, कैपेसिटर का कैपेसिटेंस, बहुत सारी चीज़ें इससे नापी जा सकती है। So its name is multi and meter. Multimeter का मतलब बहुत सारी कंपोनेंट, ये बहुत अच्छा काम करता है। इसके बिना तो, अ, कोई सर्विस इंजीनियर अगर किसी CIRCUIT के बारे के को मतलब के फॉल्ट को खोजना चाहेगा तो संभव ही नहीं है, मल्टीमीटर लेके चलना ही पड़ेगा, बिना मल्टीमीटर के नहीं कर सकता है। नेक्स्ट आगे आता है सिग्नल जनरेटर। सिग्नल जनरेटर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम लोग जो पढ़ रहे हैं, हम लोग ELECTRONICS, ELECTRICAL ELECTRONIC CIRCUIT के TESTING को पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर सिग्नल जनरेटर क्या काम करता है, सुनिए। सिग्नल को जनरेट करता है। बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रॉनिक CIRCUIT मिलेंगे जहाँ पर उसको पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी चाहिए। पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का मतलब, अरे भाई घर में कितना हर्ट्ज जाता है, 50 हर्ट्ज।
वो 50 हर्ट्ज नहीं चाहिए उस circuit को, वो, वो बोल रहा है कि भाई हम कम्युनिकेशन सिस्टम पे काम करते, तुम्हारा मोबाइल फ़ोन ये पच्चीस सौ तीस सौ मेगा हर्ट्ज पे काम करता है। मेगा हर्ट्ज कहाँ मेगा हर्ट्ज हो गया और आपके घर में आ रहा पचास हर्ट्ज, तब तो मेगा हर्ट्ज ये तो आपके घर में फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज देगा नहीं। तो हम लोग को एक सिग्नल जनरेटर रखना होगा, ठीक है, जो कि पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का सिग्नल उसमें दे। हाँ, उस circuit में बना हुआ है उस तरह का circuit जो कि दे रहा होगा उतना तभी काम कर रहा है, लेकिन हमको टेस्ट करना है। टेस्ट करना है तो हम तो डिवाइस को ऑफ करके यूज़ करेंगे कि ऑन करके यूज़ कीजिएगा? नहीं नहीं नहीं, डिवाइस को बंद कर रखेंगे, circuit खोलेंगे और हम देंगे उसको उतना सिग्नल जितना उसके लिए डिज़ायर्ड फ्रीक्वेंसी चाहिए, वहाँ पर उस पॉइंट पे देंगे तो वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, पर्टिकुलर कंपोनेंट पता चल जाएगा। इसीलिए हमें टेस्टिंग करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट डिवाइस है। देख रहे होंगे सिग्नल जनरेटर कैसा होता है, ठीक है। हाँ, उसके सिग्नल जनरेटर में स्क्रीन भी होता है, वो बताता है कितना फ्रीक्वेंसी दिया जा रहा है और किस तरह का फ्रीक्वेंसी दिया जा रहा है। साइनसोडल दिया जा रहा है, ट्रेपाजोइडल दिया जा रहा है, ट्रायंगुलर दिया जा रहा है, स्क्वायर वेव दिया जा रहा है, क्या दिया जा रहा है वो उसमें पता रहता है। और उसमें बटन भी रहता है, जिस तरह की फ्रीक्वेंसी आपको जनरेट करनी है वैसा आप यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे आता है C R O, C R O cathode ray oscilloscope, बहुत इंपॉर्टेंट है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, ठीक है। आपके कॉलेज में सभी डिवाइसेस हैं, बट आपको दिखाया नहीं जाता है, आप लोग पूछते नहीं हैं, टीचर से मांगते नहीं हैं, आप जाके मांगिए उनसे और पूछिए तो देखिए आपको दिखाएंगे भी। सी आर ओ, सी आर ओ का फुल फॉर्म क्या बताया मैंने, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। ये भी सिग्नल जनरेटर जैसा ही दिखने वाला एक डिवाइस है, बट सी आर ओ का उपयोग सिग्नल जनरेट करने में नहीं, हम आउटपुट, फाइनल आउटपुट में किस तरह का वेवफॉर्म हमें प्राप्त हो रहा है वो हमें वेवफॉर्म दिखाने के लिए सी आर ओ होता है। जैसे हमारे हॉस्पिटल में जाइए, जब आप देखते हैं कि किसी मरीज को लिटा दिया जाता है तो वो उसका जो सांस लेने का वेवफॉर्म बनता है, बनता है ना ऐसे ऐसे वेवफॉर्म, तो वो वेवफॉर्म है, ठीक है। तो सी आर ओ में एक स्क्रीन होता है, किस तरह का वेवफॉर्म हम लोग को आउटपुट में जनरेट हो रहा है वो बताने के लिए, या किसी भी डिवाइस का आउटपुट वेवफॉर्म कैसा बनेगा उसको स्क्रीन पर देखने के लिए हम सी आर ओ जैसे डिवाइस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो आपने देखा कि हम लोग इसको लिख लीजिएगा, अभी जो मैंने इसके पहले एक फोटो दिया था उसके नीचे लिखिएगा component used in troubleshooting and testing. चार कंपोनेंट मुख्यतः प्रयोग करेंगे हम लोग, क्या इसके अलावा करेंगे? अरे इसके अलावा ढेर सारे छोटे छोटे कंपोनेंट यूज करेंगे, प्लायर्स, स्क्रू ड्राइवर्स, ये सब आपके जनरल कंपोनेंट्स हैं, बट उन सबको हम लोग यहाँ पर लेके नहीं चल रहे हैं। आ, बहुत सारे कंपोनेंट्स ऐसे भी होते हैं जो तार को अलग अलग डायमीटर पे नापने के लिए, तो वो सब भी है, बट उतना हम लोग डिटेल नहीं जाएंगे। हम लोग हम लोग को मुख्यतः ये सीखना है कि किसी भी पर्टिकुलर सर्किट्स, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स को ट्रबल शूट और टेस्ट कैसे किया जाता है, ठीक है। मुख्यतः हम चार ये रहेगा तो हम एक ट्रबल शूटिंग का काम, टेस्टिंग का काम और ट्रबल शूटिंग का काम आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके नीचे जो अभी हम लोग इसके पहले फोटो आया था, फोटो मतलब जो लिखा हुआ आया था, उसके बाद इसको आप लिखिए कि हाँ component used in troubleshooting and testing, चार कंपोनेंट है। फोटो तो नहीं बना पाइएगा इसलिए कम से कम लिख लीजिए कि चार कंपोनेंट यूज्ड होता है, ठीक है। तो अगर आप बोलेंगे कि नहीं इसका क्या-क्या यूज होता है तो मैं लिख देता हूँ, ठीक है। DC power supply, providing the required DC supply to the circuit, इसके बारे में लिख लीजिएगा, providing, providing required, required DC power supply, power supply, इसका काम है डीसी पावर सप्लाई देना। Digital multimeter, to measure, to measure voltage, to measure voltage, current, current, resistance etc at different point of, different point of circuit. Circuit के अलग-अलग पॉइंट पे ये रेसिस्टेंस, वोल्टेज, करंट को मेजर करता है। Signal generator, it generate, it generate desired, desired frequency, desired frequency of signal, desired frequency of signal. CRO, to display, to display, to display the waveform, to display the waveform, waveform को डिस्प्ले कराने के लिए हम लोग इसका उपयोग करते हैं। चलिए इसको नोट डाउन कीजिए, ठीक है। आइए देखते हैं अभी, अब इसके बाद इसको लिख लिया होगा आपने। अब इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे हम लोग कि जो टेस्टिंग होता है कितने टाइप के होते हैं। तो दो तरह से टेस्टिंग जनरली करते हैं, ठीक है। एक हो गया विजिबल टेस्टिंग, कौन कौन? विजिबल, विजिबल क्या होता है उसको समझाऊंगा, और एक हो गया एक्टिव टेस्टिंग, एक्टिव टेस्टिंग। दोनों टेस्टिंग के बारे में पढ़ेंगे। दो तरह के टेस्टिंग हम लोग करेंगे जनरली, एक विजिबल एक एक्टिव। विजिबल समझा देता हूँ, फिर मैं अगले लेक्चर में तो डिटेल बताऊंगा ही। सबसे पहले circuit जब आपके सामने रहता है, circuit खोलते हैं, जैसे मैंने ये मोबाइल को खोला तो circuit दिखा, देखते ही आपको क्या-क्या लगा, ठीक है, ओके। जैसे आप देखे तो पता चला कि बीच के एक पोजीशन पे काला है, ब्लैक जल गया है, तो आपको समझ में आ गया यहाँ ज़रूर ख़राब हो गया है। तो पहले ही अगर देख के ही बहुत सारी चीज़ें पता करना, इसे कहते हैं विजिबल टेस्टिंग, ठीक है। बाद में तो हम लोग एक्टिव टेस्टिंग करेंगे ही, जिसमें इन सब कंपोनेंट का प्रयोग हम लोग कर लेंगे। तो हम लोग अभी अगले क्लास में, यानी अगला लेक्चर में हम लोग टाइप्स ऑफ टेस्टिंग के बारे में जानेंगे, कैसे टेस्टिंग करते हैं वो भी मैं एक एक करके दिखाऊंगा। पूरी कोशिश रहेगी कि आप, अ, सेटिस्फाइड हो लेक्चर से। चलिए इस लेक्चर में इतना ही। Thank you, thank you very much.